ये जो पौधा है ना, इसमें फूल खिला है आज, ये सदाबहार का फूल है, मुझे बहुत ही पसंद है। So hey guys, welcome back to my new blog. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, ये सुबह का टाइम है, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी और मैं बालकनी में आ गई हूँ। और आप लोग सभी को गुड मॉर्निंग। बहुत ही अच्छा मौसम था आज का। सुबह सुबह मैं आई थी बालकनी देखने, मेरा सारा पौधा ख़राब हो रहा है गाइस। एक कीड़े लग रहे हैं मेरे पौधे में, ये गमला तो पूरी तरह ख़राब कर दिया है उन्होंने। दवाई डाल रही हूँ फिर भी कुछ असर नहीं हो रहा है। वो घोघा टाइप का है, छोटा छोटा है। सुबह के टाइम में वो मिट्टी के ऊपर चलती है और फिर मिट्टी के अंदर चली जाती है, आपको दिखेगा ही नहीं। इसी वजह से सारा पौधा ख़राब कर रहा है। इसके बाद गाइस मैं आ चुकी हूँ किचन में। किचन में फटाफट से सब्ज़ी बना रही हूँ। ये है केला की सब्ज़ी। तो केला को मैंने कट करके हल्का सा फ्राई कर लूँगी। उसके बाद इसमें प्याज, हरी मिर्च, जीरा, हींग, तेज़पत्ता ये सब भून लूँगी। उसके बाद मसाला डालूँगी, जो भी धनिया जीरा होता है और टमाटर, लाल मिर्च ये सब डाल के हल्का भून लूँगी। फिर केला जो फ्राई किया था उसे ही भून के पानी डाल दूँगी। और गाइस ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, मेरे घर में सबको बहुत ही पसंद है। और आप लोग कैसे बनाते हो केला की सब्ज़ी? ये कच्चा केला की सब्ज़ी है, मैं ऐसे ही बनाती हूँ। और यहाँ पे बना रही हूँ कढ़ी पकौड़े। तो पकौड़े मैं तल रही हूँ और पकौड़े में मैं डालती हूँ नमक, हल्दी और प्याज, क्योंकि मेरे घर में सबको प्याज वाला ही पकौड़े पसंद है। तो प्याज मैं डाली हूँ थोड़ा पतला ही काट के, और कम डाली हूँ, ज़्यादा नहीं डाली हूँ आज। और इसे फ्राई कर लूँगी, उसके बाद कढ़ी पकौड़े बनाऊँगी। और फ्रेंड्स सुबह सुबह मेरा यही रूटीन है, मेरा मॉर्निंग रूटीन यही होता है, मैं ऐसे ही सारा काम करती हूँ। और गैस मैं क्या करती हूँ, सुबह जो है ना, अभी मैं सब्ज़ी बना दी हूँ, कढ़ी बना दी हूँ और ये पनीर पराठा बनाऊँगी। उसके लिए पनीर भी रेडी कर लिया है, उसे कद्दूकस कर लिया है, नमक, हल्दी, प्याज, लाल मिर्च ये सब मैंने डाल दिया है उसमें, थोड़ा सा जीरा भी। फिर जब मैं आटा लेने गई, देखती हूँ आटा ही ख़त्म है। तो आटा मैं मंगवा चुकी थी एक दिन पहले ही, तो उसे मैं निकाल के उसी से मैं बनाऊँगी आटा, रोटी, आटा गूँथ रही हूँ। और ये जो आटा है ना, जब ये लोग स्कूल चले जाएंगे, ऑफिस चले जाएंगे, फिर मैं ड्राम में डालूँगी। अभी तो टाइम नहीं था इसी वजह से। और गैस इतनी गर्मी थी ना मैं कि मैं क्या बताऊँ, बहुत गर्मी थी। और किचन में काम करो तो और गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, पूरा शरीर गीला हो जाता है। और देखिए आटा गूँथने के बाद मैं बना रही हूँ पनीर पराठे। बच्चे लोग को पराठा पसंद है लंच में, तो वही मैं बना रही हूँ आज। और पराठा और केला की सब्ज़ी दे दूँगी। और इधर कढ़ी भी बन रहा है, कढ़ी मैं दूँगी हस्बैंड को, उनको पसंद है। और ये देखिए सब्ज़ी बनकर तैयार है, तो मैं लंच में दे रही हूँ। बच्चे लोग का लंच फटाफट मैं पैक कर रही हूँ और उसके बाद मैं हस्बैंड का भी लंच पैक करूँगी। और ये देखिए कढ़ी पकौड़े बन रहे हैं, एकदम ही सिम पे मैंने रखा हुआ है ताकि धीरे धीरे फूले, और ये फूल भी रहा है धीरे धीरे।
और बहुत अच्छी लगती है कढ़ी पकौड़े, मीन्स कढ़ी चावल। तो कढ़ी मैं सुबह बना दी, हस्बैंड ले लेंगे सुबह, और दोपहर में फिर मैं बनाऊंगी चावल और हम लोग दोपहर में खाएंगे चावल कढ़ी। तो गैस बच्चे चले गए और हस्बैंड भी जा रहे हैं ऑफिस, लंच पैक कर रहे हैं। और लंच पैक करने के बाद ये चले जाएंगे ऑफिस। फिर मैं किचन की सफाई करूँगी, नहाऊँगी, पूजा करूँगी, ये सब मेरा काम होता है। और गैस मैं सुबह उठने के साथ ही सबसे पहले मैं झाड़ू लगाती हूँ, इसी वजह से इसका वीडियो मैं बना ही नहीं पाती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ नियम ही यही है कि सुबह उठने के साथ सबसे पहले झाड़ू लगाना है, उसके बाद कुछ करना है। और ये देखिए इतनी सब्जी मेरे लिए बची है, मैं खाऊंगी ब्रेकफास्ट में। मुझे बहुत ही पसंद है इस तरीके से केला की सब्जी। आप लोगों को, आप लोग कैसे बनाते हो मुझे बताना, और आप लोग को कैसी सब्जी पसंद है। और एक बार मेरे तरीके से बनाना, बहुत ही टेस्टी लगती है ये केला की सब्जी। और अभी देखिए मैं फटाफट जो है ना वो आटा जो रखना था ड्राम में, वो ड्राम में निकाल चुकी हूँ, क्योंकि ड्राम बिल्कुल ही खाली था, कुछ भी आटा नहीं था। और जैसे मैं निकाली तो देख रही हूँ ट्रॉली भी थोड़ा सा डस्टिंग हो गया था। मैं सोची इसको भी लगे हाथ सफाई कर लेती हूँ, तो हल्का सा मैंने पोंछ दिया है। और ड्राम में फिर मैं आटा रख दूँगी, तब तक वो सूख जाएंगे। हल्का सा ही मैंने पोंछा है और फिर इसमें ड्राम में रख दूँगी। ये दस किलो का ड्राम है गाइस, तो आटा दस किलो का आराम से आ जाता है। और देखिए यहाँ पे मैं आटा को धीरे धीरे डाल दी हूँ ड्राम में। तो ये सब आराम से काम होता है, इसीलिए सबको जब चले गए तो मैं आराम से ये सब काम करती रहती हूँ घर में, क्योंकि मुझे तो घर में ही रहना है। और हर बार करो तो सारा आटा नीचे गिर जाता है, आधा नीचे आधा ड्राम में, ऐसे कुछ भी नीचे नहीं गिरा। और ये देखिए मैं ड्राम को भी रख दूँगी, ट्रॉली में सेट कर दूँगी। और ये डस्ट जो ड्राम है इसके ढक्कन में भी हल्का डस्टिंग था, तो मैं इसको भी सोची सफाई कर लेती हूँ। तो मैं इसको भी जो है ना सफाई कर दूँगी, मीन्स हल्का सा पोंछ लूँगी और इसे सूखने के लिए रखूँगी। जब सूख जाएगा ना फिर मैं ट्रॉली को बंद करूँगी, नहीं तो ये जो है ना गीला रह जाएगा। इसी वजह से मैंने फिर से खोल दिया इसे सूखने के लिए। देखिए ये सूख गया था, फिर मैंने बंद कर दिया है ट्रॉली। तो ये इस ट्रॉली में सिर्फ आटा रखती हूँ, क्योंकि आटा ही बहुत हैवी होता है, और मुरमुरे का डब्बा है और अल्मीनियम फॉयल है, तो ये मिक-, मिक्सी जार है, बस कुछ मैं रखती नहीं हूँ। फिर आ गई हूँ इधर किचन सफाई करने के लिए। ये देखिए मैं कर रही हूँ किचन की सफाई।
तो किचन की सफाई में सबसे पहले जो जूठा होता है, जैसे आम का छिलका या जो भी चीज़ है, उसे मैं पॉलीथीन में बांध के वो डस्टबिन में डाल देती हूँ। तो सिंक के नीचे ही डस्टबिन है, उसी में डाल देती हूँ, जाकि जब कूड़ा वाला है तो मैं फट से दे दूँ। उसके बाद गैस में सारा बर्तन को क्लीन करूँगी और सारा बर्तन अभी मैं एकदम ही अच्छे से डीप क्लीन करती हूँ और जो सिंक एरिया है इसको भी अच्छे तरीके से सफाई करती हूँ और ये सिर्फ सुबह करती हूँ एक टाइम बहुत अच्छे से, क्योंकि अभी टाइम बहुत होता है और फ्री होके करो और सुबह सुबह जो है ना थोड़ा सा एनर्जेटिक भी रहती हूँ और अच्छा लगता है करने में। तो मैं अच्छे से ही सारा बर्तन और जो सिंक एरिया है अच्छे से सफाई करती हूँ। और आप लोग कैसे सफाई करते हो आप लोग बताना हो, कमेंट करना। और गाइस मैं तो सुबह सुबह सारा बर्तन वगैरह सब क्लीन कर लूँगी अभी, फिर नहा लूँगी, फिर किचन नीट एंड क्लीन होता है। और सुबह जो है ना रोटी सब्जी मैं खाऊँगी जो केला की सब्जी है, और दोपहर में मैं खाऊँगी चावल कढ़ी। तो दोपहर में जब बच्चे लोग स्कूल से आते हैं तो मैं गर्म ही चावल बनाती हूँ और बच्चे लोग खाते हैं, तो इसीलिए मैं सुबह ही बना लेती हूँ। चावल के साथ अगर दाल भी खाना है तो दाल भी मैं सुबह ही बना लेती हूँ और सारा कुछ क्लीन करके सफाई करके रख लेती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा ही अच्छा लगता है। और आप लोग कैसे बनाते हो आप लोग कमेंट करना, बताना। और गैस मैं अगला वीडियो क्या बनाऊँ आपके लिए, मैं आप लोग बताओ कि वीडियो में क्या क्या दिखाऊँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है कि वीडियो में बनाऊँ तो किस चीज़ का बनाऊँ। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है बताना क्या किस चीज़ कैसा वीडियो आप लोग को चाहिए और क्या चीज़ देखना पसंद करते हो। रेसिपी आप लोगों को पसंद होती है या घर की क्लीनिंग वगैरह होती है या घर ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजिंग वीडियो आप लोग को पसंद है, जो भी पसंद है गाइस, या फिर ट्रेवल ब्लॉग्स पसंद है, जो पसंद है वैसा ही मैं वीडियो कोशिश करूँगी बनाने का। और फ्रेंड्स देखिए सारा बर्तन मैं एक एक करके धो लूँगी। उसके बाद मैं सिंक एरिया को अच्छे तरीके से सफाई करती हूँ इसी स्क्रबर से, ताकि जो भी गंदगी वगैरह हो सब सफाई हो जाए। और मुझे अच्छा लगता है सुबह के टाइम में सफाई करना। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। और गाइस देखिए इधर मेरा सारा डीप क्लीनिंग भी हो रहा है, मैं सारा क्लीन कर लूँगी अच्छे से, साबुन से पहले घस लेती हूँ ताकि जो भी तेल का चिकनाई होता है ना वो सारा ही साफ़ हो जाता है एकदम से। और जो सिंक है एकदम चमकने लगता है, एकदम साफ़ सुथरा हो जाता है, कुछ भी बदबू वगैरह कुछ भी नहीं आती और बहुत ही मुझे अच्छा लगता है। देखिए एकदम ही नीट एंड क्लीन मैं घस घस के सफाई करती हूँ, मुझे आदत है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है ये किचन को क्लीन करने, क्योंकि हम लोग यहीं भी खाना खाते हैं तो कम से कम किचन तो क्लीन रखें ताकि कोई बीमारी नहीं हो और हम लोग एकदम ही हेल्दी रहें। देखिए किचन एकदम ही क्लीन हो चुका है मेरा, सारा कुछ मैं सफाई कर चुकी हूँ। और आप लोग को कैसा लगा ये morning routine वीडियो ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.